Welcome, good morning all dear friends. If you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. जैसा कि देख रहे हैं हम BPSC की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं और एक बहुत ही बड़ी लेटेस्ट अपडेट आ चुकी है। अगर आप शिक्षक बनने के लिए तैयार हैं और सोच रहे हैं तो वो सुनहरा की घड़ी आपके पास आ चुकी है। तो दोस्तों मैं जैसे कि बता दूं आखिर वो कौन सा नोटिफिकेशन है, आइए चलते हैं देखते हैं नोटिफिकेशन में क्या बताया जा रहा है। दोस्तों जैसा कि देख रहे हैं 13 मार्च 2024 को अपडेट आ चुकी है। शिक्षा विभाग सरकार के अंतर्गत simultala awasiya vidyalaya जमुई में माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षक के पद पर एप्लीकेशन आपके लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू हो गया है। विज्ञापन संख्या अपडेट हो चुकी है और ये देख रहे हैं विज्ञापन संख्या 29/2024 है। तो चलिए इस पर हम क्लिक करके देखते हैं आखिर ये कौन सा विज्ञापन दी हुई है। तो जैसे ही विज्ञापन को खोला जाता है तो इस तरह से आप इंटरफेस को देख सकते हैं। विज्ञापन में अपडेट की गई है कि simultala awasiya vidyalaya जमुई में माध्यमिक शिक्षक के कुल 41 एवं उच्च माध्यमिक शिक्षक के लिए कुल 21 पदों पर नियुक्ति हेतु सुयोग्य एवं भारतीय उम्मीदवारों से विहित प्रपत्र में ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। ऑनलाइन आवेदन भरने के लिए विस्तृत दिशा निर्देश बिहार लोक सेवा आयोग की वेबसाइट पर www.bpsc.bih.nic.in पर प्रदर्शित की गई है। माध्यमिक शिक्षक के रिक्त पद 41 के उम्मीदवार के लिए आरक्षित कोटिवार के लिए इस तरह से निम्नवत दी गई है, सीट को देख सकते हैं। और यहाँ समाज प्रशासन विभाग के लिए पत्रांक यहाँ सभी दी हुई है। जो इसका पेंशनर है उसके लिए भी यहाँ पर छूट दी गई है, कितना सीट यहाँ पर दिया गया है। अगर यहाँ से देखें रिक्तों की संख्या औपबंधिक है जो घट या बढ़ सकती है, ये बताया गया है। और इसमें से देखें कि किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से न्यूनतम 50% अंकों के साथ स्नातक की डिग्री होना अत्यावश्यक है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग एवं दिव्यांग के लिए न्यूनतम अंक 5% की छूट दी जाएगी। जैसा कि देख रहे हैं आपके पास ये डिग्री कौन कौन सी होने है, तो ये सभी के बारे में दोस्तों आपको विस्तृत जानकारी दिया जाएगा। तो इस वीडियो में सारी जानकारी एक एक करके आप देखें समझें, आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ कहा है कि मान्यता प्राप्त विद्यालय में 3 वर्ष का स्नातक शिक्षक के रूप में शैक्षणिक अनुभव होना अति आवश्यक है, ये आपको बताया गया है। और यहाँ से देखें उच्च माध्यमिक शिक्षक के लिए रिक्त 21 पद पर जो वैकेंसी आई हुई है तो कौन कौन से कोटि किस तरह है, यहाँ देखें कि अनारक्षित वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर के लिए, अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़ा वर्ग के लिए सभी सीट यहाँ पर दी हुई है। और ये 3% 35% जो क्षैतिज आरक्षण से है उसे भी यहाँ पर महिला के लिए दी हुई है। और यहाँ से देखें कि मुख्य वरीयता के लिए यहाँ पर सीट दी हुई है। और यहाँ से देखें वो भारत के नागरिक होनी चाहिए जो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। केंद्र अथवा बिहार सरकार द्वारा आयोजित करवाए गए शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण होना अति आवश्यक है, यानी टेट क्वालिफाई होना अति आवश्यक है, या सीटेट भी क्वालिफाई कर सकते हैं उसके लिए भी मान्य है। दोस्तों जैसा कि देख रहे हैं किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आपको न्यूनतम 55% अंकों के साथ स्नातकोत्तर की डिग्री होना अति आवश्यक है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के दिव्यांग न्यूनतम निर्धारित अंक में 5% की छूट दी जाएगी, ये आपको बताया गया। जैसा कि देख रहे हैं यहाँ पर अर्हता की इसमें यदि बात किया जाए तो यहाँ पर साफ लिखा हुआ है कि प्रमाण पत्र ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम तिथि आपका 16/5/2024 तक निर्गत होना है और इसके इंतजार ना करें, आप पहले आके जरूर से जरूर भरें। उम्र सीमा की दोस्तों घटना हम करें, यहाँ से याद करें कि उम्र सीमा क्या है, तो 1/1/2024 को न्यूनतम आयु सीमा 30 वर्ष होनी चाहिए। सामान्य कोटि के लिए 40 वर्ष, पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा के लिए 43 वर्ष, अनुसूचित जाति के लिए अनुसूचित जनजाति के लिए 45 वर्ष और अनारक्षित महिला के लिए 43 वर्ष दी गई है। इसमें चयन की प्रक्रिया कैसे होंगे, तो कुल प्रश्नों की संख्या 120 होगी दोस्तों, समय 2 घंटे की होगी और सभी प्रश्न आपके MCQ होंगे, बहुविकल्पिक। आपको बता दूं कि 120 प्रश्न के 4 भाग और 30-30 प्रश्न के दिए जाएंगे सेट में से, और 30 प्रश्न गणित के, 30 प्रश्न बौद्धिक क्षमता के होंगे, 30 प्रश्न अंग्रेजी व्याकरण से क्वेश्चन को पूछे जाएंगे। ये सभी मैट्रिक लेवल के किए जाएंगे। सभी भाग में आपको न्यूनतम अंक 10 अंक प्राप्त करना अति आवश्यक है। ये आपके लिए आवश्यक दिशा निर्देश है। तो मुख्य परीक्षा की तैयारी कैसे करें, इसके लिए 2 पालियों में संपन्न कराया जाएगा। 2 पालियों में एक पाली अंतर्गत सामान्य अध्ययन के प्रश्न होंगे, दूसरी पाली में विद्यालय में स्वीकृत पद के विषय से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। तो उच्च माध्यमिक शिक्षक के लिए न्यूनतम विषय के शिक्षक कौन कौन से होंगे, तो भौतिकी, रसायन विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, गणित विज्ञान और जंतु विज्ञान, इतिहास, राजनीतिक विज्ञान, भूगोल, अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, मनोविज्ञान, दर्शन शास्त्र, गृह विज्ञान, कंप्यूटर के टीचर होने। और माध्यमिक शिक्षक के लिए न्यूनतम विषय के शिक्षक होने चाहिए अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत, विज्ञान, भौतिक विज्ञान, गणित, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, आर्ट एंड क्राफ्ट, कंप्यूटर, संगीत, नृत्य और शारीरिक के लिए होनी चाहिए। एक पाली के अंतर्गत परीक्षा में 30% अंकों के प्रश्न लघु उत्तरीय होंगे और 70% अंकों के प्रश्न दीर्घ उत्तरीय होंगे और प्रत्येक पाली में कुल 300 अंकों का प्रश्न होगा तथा एक पाली की समय अवधि 3 घंटे की होगी, ये आपको बताया गया। तो इस दिशा निर्देश को आप जरूर से जरूर याद रखें। साक्षात्कार कैसा रहेगा, तो साक्षात्कार 100 अंकों का होगा दोस्तों, इस चीज़ को आप जरूर से जरूर याद रखें। और अगर आप आरक्षण कोटि में हैं तो आपके लिए जाति का देना अति आवश्यक है, तभी आपको छूट दी जाएगी। जैसे कि देख रहे हैं यहाँ पर दिया हुआ है कि आरक्षित कोटि के लिए क्या क्या है, कोड इसमें दी हुई है। SC के लिए 02, ST के लिए 03 और EBS के 04 और BC के लिए 05 कोड है और EWS के 6 कोड दी हुई है। जैसा कि दोस्तों देख रहे हैं, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहा, तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को शेयर जरूर करें। यहाँ पर एक आवश्यक सूचना ये भी दी गई कि अस्थायी दिव्यांगता प्रमाण पत्र में निर्धारित अवधि के बाद रेनुअल नहीं होने की स्थिति में प्रमाण पत्र आपका मान्य नहीं होगा, इसलिए आप अपना सर्टिफिकेट को रेनुअल अवश्य करावें। और किसी तरह की कोई असुविधा हो रही हो दोस्तों तो कमेंट सेक्शन में कमेंट देकर हमें ज़रूर से ज़रूर कुछ फीडबैक दे सकते हैं। और ये दोस्तों आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहा। और अंतिम आपसे रिक्वेस्ट ये है कि भली भांति वेबसाइट पर जाकर नोटिफिकेशन को देखें, पढ़ें, समझें और उसके बाद ही आप ऑनलाइन अप्लाई करें।
पहचान पत्र फोटो युक्त आपका चढ़ाना चाहिए और हाल का खींचा हुआ 4 फोटो उसके साथ होने चाहिए। और यह शुल्क की यदि बात करूं तो बायोमेट्रिक के रूप में 200 रुपये आपको अलग से चार्ज लिए जाएंगे और सामान्य अभ्यर्थी के लिए 600 रुपये, केवल बिहार राज्य के अनुसूचित जाति जनजाति के लिए 150 रुपये और बिहार राज्य के अस्थायी निवासी सभी के लिए 150 रुपये देना है। दिव्यांग अभ्यर्थी के लिए 40% से अधिक के लिए 150 रुपये और अन्य सभी उम्मीदवारों के लिए 600 रुपये देना होगा। लेकिन अभ्यर्थियों को याद रहे, बैंक का चार्ज खुद अपना भुगतान करना होगा। लेकिन यहाँ आपका नोट में लिखा हुआ है, वैसे अभ्यर्थी जिनके द्वारा ऑनलाइन आवेदन में पहचान पत्र के रूप में आधार संख्या अंकित किया जाता है तो बायोमेट्रिक के रूप में 200 रुपये अतिरिक्त शुल्क नहीं देना होगा। दोस्तों ये बताया गया है। दोस्तों आपको बता दूं कि ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ करने की तिथि 25 अप्रैल 2024 है और ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम तिथि 16 मई 2024 है। Thank you for watching my video.